अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाएंगे चटकारा kabab recipe Ramzan special series में मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ सुपर सॉफ्ट एंड चटकारा kabab recipe. बहुत ही लजीज बनकर ये रेसिपी तैयार होती है। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने लिया है यहाँ पर एक तवा। तवे को मैंने हाई फ्लेम पर गर्म कर लिया था। अब फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून भरकर साबुत धनिया, हाफ़ टी स्पून काले मिर्च और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा। इन सभी को हम कर लेंगे तवे पर रोस्ट। इनको हल्का सा गोल्डन ब्राउन करना है, ज़्यादा नहीं जलाना है और इनको फिर ड्राई दरदरा पीस लेना है। अब मैंने एक बोल में लिया है आधा किलो कीमा। कीमे में ऐड कर देंगे हम ये ड्राई रोस्टेड मसाला, वन टीस्पून अदरक लहसुन का paste, one and half teaspoon chilli flakes और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। जितना भी स्पाइसी आप पसंद करते हैं उतना ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज़ की अनियन ली थी जिसका साइज़ काफ़ी बड़ा था। तो अगर आपके पास बड़े साइज़ की नहीं है तो आप दो मीडियम साइज़ की अनियन को बारीक चॉप करके ऐड कर सकते हैं। चार से पाँच ग्रीन चिली जिसे बारीक चॉप कर लिया था और एक एग मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। एग बाइंडिंग का काम करेगा, कबाब को बाइंड करने का, और इससे हमारे कबाब सॉफ्ट भी बनेंगे। और एक कप भरकर मैं ऐड कर रही हूँ बेसन। बेसन को हल्का सा मैंने तवे पर रोस्ट कर लिया था, इससे जो कबाब हमारे फटते नहीं हैं। तो आपको एक स्पेशल ट्रिक बतानी थी कि जब भी आप कबाब में, किसी भी कबाब में प्याज डालें तो उनके पानी को अच्छे से स्क्वीज़ कर लें। इससे क्या होता है कि जब हम कबाब को फ्राई करते हैं तो कबाब हमारे फटते नहीं हैं। तो मैंने अच्छे से दबाकर सारा पानी अनियन का निकाल लिया था। अगर आप बिना पानी निकाले कीमे में डाल देंगे या गोश्त में कबाबों को डाल, वो उसको प्याज को डाल देंगे तो इससे अनियन के अंदर जो पानी होता है वो रिलीज़ हो जाता है और कबाब को जब हम फ्राई करते हैं तो वो फट जाते हैं। इनको कर देंगे अच्छे से मिक्स। काफ़ी अच्छे से मिक्स होने के बाद एक लेमन जूस मैंने इसमें डाला है, क्योंकि बना रहे हैं चटकारा कबाब तो चटपटे और खट्टे से तो होने ही चाहिए। अब सिंपल सी इसकी दबा दबा कर हाथ से टिक्की बना लेंगे, जैसे नॉर्मल कबाब की शेप होती है। तो इसकी काफ़ी अच्छे से देखिए टिक्की बन गई है। अब चलते हैं इसको फ्राई करने की तरफ। तो एक साइड मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, तो मैं इसको कर रही हूँ रिफाइंड ऑयल में फ्राई। आप जिस भी ऑयल में पसंद करते हैं उस ऑयल में इसको फ्राई कर सकते हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको फ्राई करेंगे जिससे कबाब हमारे अंदर तक फ्राई हो जाएं। तो जब दो से तीन मिनट लगेंगे आपको एक साइड से गोल्डन ब्राउन होने में। तो जब ये एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो ही हम इसकी साइड को चेंज करेंगे। तो दो से तीन मिनट बाद लो टू मीडियम फ्लेम पर इन्हें फ्राई होते रहेंगे ये एक साइड से। फिर उसके बाद इसको हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे। तो करीब पाँच से छः मिनट लगेंगे आपके कबाबों को गोल्डन ब्राउन होने में।
तो ये बहुत ही आसान और चटकारा kabab recipe है। रमज़ान में इसे अपने दस्तरखान पर एक बार मेरे कहने से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं तो हफ्ते में दो से तीन बार ये रेसिपी मेरे घर में ज़रूर बनती है क्योंकि सभी की ये पसंदीदा रेसिपी है। दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने गोल्डन ब्राउन होने पर इसको कर लेंगे हम प्लेट आउट। खाएंगे इसे ग्रीन ग्रीन चटनी के साथ। अगर आपको kabab वाली चटनी की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं आप सभी के लिए kabab के साथ खाने वाली ग्रीन चटनी की रेसिपी शेयर करूँगी। फिर से लेकर आऊँगी ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।